Hello friends, welcome to TET cracker. आज के इस वीडियो में हम NCERT EVS class fifth के लेसन सिक्स और सेवन्थ के टॉपिक्स को कवर करेंगे और उसके बाद उन सभी क्वेश्चंस को करेंगे जो कि सीटेट एग्जाम्स में इन चैप्टर से पूछे जा चुके हैं। तो जो सिक्स चैप्टर है वो है बूंद बूंद दरिया दरिया। इसमें पानी के बारे में बताया हुआ है और उससे रिलेटेड चीज़ों को भी बताया हुआ है। तो पहला जो टॉपिक है वो है घड़सी सर। ये घड़सी सर, आप इसकी फ़ोटो देख सकते हैं, इसका नाम घड़, ये घड़सी सर है और ये राजस्थान के जैसलमेर में है। ये 650 साल पुराना है, जिसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने बनाया था। और इसका नाम घड़सी सर भी इसीलिए है क्योंकि जैसलमेर के राजा घड़सी ने इसे बनाया था और सर सर का मतलब होता है तालाब, तो इस वजह से इसका नाम घड़सी सर है। इसमें नौ तालाब आपस में जुड़े हुए थे। नौ तालाब आपस में इस तरीके से जुड़े हुए थे कि अगर एक तालाब का पानी भर जाता तो वो ऑटोमेटिकली दूसरे तालाब में ट्रांसफ़र हो जाता। ऐसे ही अगर दूसरे तालाब का पानी भर जाता तो वो ऑटोमेटिकली तीसरे तालाब में ट्रांसफ़र हो जाता था। लेकिन अभी अधिकतर तालाब सूख चुके हैं और उसका रीज़न ये है कि ये जो दो तालाबों के बीच की जगह है, यहाँ पे कई घर और कॉलोनियाँ बन गए हैं, जिस वजह से एक तालाब से पानी दूसरे तालाब में नहीं जा पाता है और वो ऐसे ही व्यर्थ हो जाता है। अगला जो टॉपिक है वो अल बिरूनी के विषय में है। इससे आयोग हर साल क्वेश्चन पूछता है, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसमें आपको इसके सारे ही फैक्ट याद रखने हैं, वो फैक्ट से रिलेटेड ही कूट वाले क्वेश्चन बनाकर दे देता है। जैसे कि अल बरूनी एक यात्री था, आपको ये याद रखना है कि वह उज्बेकिस्तान से आया था, तो वह एक यात्री था जो कि उज्बेकिस्तान से आया था। दूसरी चीज़, इसमें आपको एग्जैक्ट डेट याद नहीं रखनी है क्योंकि आयोग कभी भी ऐसे क्वेश्चंस नहीं पूछता है जो कि NCERT EVS की बुक में नहीं दिया हुए हों। अगर वो NCERT EVS के चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है तो वो वो ही फैक्ट्स उसमें डालता है जो कि बुक में दिए हुए हैं। तो आपको एग्जैक्ट डेट याद नहीं रखनी, आपको ये ही स्टेटमेंट याद रखनी है कि हज़ार से भी ज़्यादा साल पहले भारत आया था। तो कब आया था? हज़ार से भी ज़्यादा साल पहले भारत आया था। दूसरी एक चीज़, उसने कुछ किताबों को लिखा है जैसे किताबुल हिंद, तारीख अल हिंद, लेकिन आपको ये बुक याद नहीं रखनी, आपको बस ये याद रखना है कि इन जो किताबों में उसने कुछ चीज़ों के बारे में लिखा और उन चीज़ों और जगहों के बारे में लिखा विशेषतः जो कि उसे अपने देश से अलग लगी थी। ऐसे ही उसने अपनी किताब में तालाब के बारे में भी लिखा। तो देख लेते हैं कि उसने तालाब के विषय में क्या लिखा।
यहाँ के लोग तालाब बनाने में तो माहिर ही हैं, अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान ही रह जाएँगे। बहुत बड़े भारी पत्थर और लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ़ चबूतरे बनाए जाते हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की लंबी कतारें होती हैं। लोगों के उतरने चढ़ने के रास्ते अलग होते हैं। यहाँ कभी भीड़ लगने से परेशानी नहीं होती। तो ये सारे चीज़ें जो कि अलबरूनी ने तालाब के बारे में बोली है, आपको जैसी दी हुई है बुक में वैसे ही आपको याद रखनी है। अगला जो टॉपिक है वो है बूंद बूंद की कीमत। यहाँ पर राजस्थान के एक स्थान जैसलमेर के बारे में बताया हुआ है कि यहाँ पर बहुत ही कम बारिश होती है और साल में 10 से 12 बार ही यहाँ पर बारिश होती है। तो यहाँ के लोग पानी को किसी तरीके से घर में इकट्ठा कर लेते हैं और उसी पानी का प्रयोग करते हैं। दूसरी चीज़ जो बावड़ी के बारे में बताई हुई है कि बावड़ी पुराने समय में बनाई जाती थी। यह एक सीढ़ीदार कुआँ जैसा होता था। मैं आपको बावड़ी की पिक्चर दिखा देती हूँ। ये है बावड़ी को स्टेप वेल भी कहा जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये सीढ़ी नुमा कुएँ की तरह लगती है। यहाँ पे से ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, तो सीढ़ी के द्वारा इसमें नीचे जाके पानी लाया जा सकता है। बहुत पहले राजस्थान में इस तरह की बावड़ियों का प्रयोग बहुत होता था, लेकिन बाद में इनका प्रयोग होना बंद हो गया। लेकिन 1986 में जब जोधपुर के इलाके में सूखा पड़ा तो इनकी सफ़ाई करके दोबारा से इनका प्रयोग किया गया। तो इस टॉपिक से आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है कि जैसे कि जैसलमेर में बारिश साल में कितने बार होती है, तो 10 से 12 बार होती है। दूसरा, यहाँ के लोग पानी का कैसे प्रयोग करते हैं, तो यहाँ के लोग बारिश के पानी को इकट्ठा कर लेते हैं, जैसे कि छतों में, और फिर उसका प्रयोग करते हैं। तीसरा, बावड़ी क्या होती है, एक सीढ़ीदार कुआँ जैसा होता है और इसका प्रयोग पुराने समय में लोग किया करते थे। पानी का यूज़ करने के लिए इसका प्रयोग पुराने समय में लोग किया करते थे। नेक्स्ट जो आपको याद रखना है वो ये कि जोधपुर में के इलाके में सूखा कब पड़ा, तो जोधपुर के इलाके में सूखा 1986 में पड़ा, जिसके बाद इनका प्रयोग दोबारा से स्टार्ट किया गया। अगला जो टॉपिक है वो है कुछ कुएँ कुएँ सूखने की कुछ वजह हैं। ये क्वेश्चन CTET में पूछा हुआ है, तो तीन तो इसमें से ऑप्शन यही उठा के दे देता है सेम टू सेम। जैसे कि कई जगह मोटर लगाकर ज़मीन का पानी निकाला जा रहा है, इस वजह से कुएँ क्या हैं, सूख गए हैं। अगला है तालाब जिनमें बारिश का पानी इकट्ठा होता था अब नहीं रहे, ये एक फैक्ट है। अगला एक फैक्ट है पेड़ों के आसपास और पार्क में भी ज़मीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है, जिसकी वजह से बारिश का पानी धरती में जा नहीं पाता और कुएँ सूखने लगे हैं।
उसके बाद यहाँ पर एक दड़की माई की कहानी दी हुई है जो कि राजस्थान के अलवर ज़िले से बिलोंग करती हैं। उनके यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी थी, जिसमें कि उनकी सहायता एक संघ ने की, जिसका नाम है तरुण भारत संघ। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है, दड़की माई कहाँ से हैं तो राजस्थान के अलवर ज़िले से हैं। अगला उनकी मदद किस संस्था ने की, तो तरुण भारत संघ नाम की एक संस्था ने उनकी सहायता की। अब आते हैं लेसन सेवन पे, जिसका नाम है पानी के प्रयोग। इसमें जो पहला फैक्ट है वो डेड सी के बारे में है, मृत सागर। दुनिया का सबसे खारा नमकीन सागर। तो जो मृत सागर है उसका जो पानी है बहुत ज़्यादा नमकीन है, बहुत ज़्यादा खारा है। इसमें कुछ एक्सपेरिमेंट भी करने को दिए हुए हैं बच्चों को, जैसे कि पहले एक ग्लास में नींबू डालो तो वो डूब जाता है, लेकिन उसमें नमक मिला के अगर उसको खारा कर दिया जाए तो फिर क्या होता है, दोबारा से अगर हम उसमें नींबू डालेंगे तो वो इस बार डूबेगा नहीं बल्कि तैरते रहेगा। तो इससे बच्चे समझ जाते हैं कि जहाँ पे नमक की मात्रा ज़्यादा होती है जिस पानी में, उसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से चीज़ें वहाँ पे तैरने लगती हैं। जो मृत सागर है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, जो कि इसराइल और जॉर्डन के बीच में पड़ता है, यहाँ पे इतना ज़्यादा नमक है, एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक घुला हुआ है, तो उससे पानी की डेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे कि जो समुद्र के जीव होते हैं उसमें पानी के अंदर नहीं रह पाते, तो वो पानी के ऊपर तैरने लगते हैं, जिस वजह से वहाँ पे कोई भी जो पानी का जीव है वो जीवित नहीं बचता है। इस यही रीज़न है कि इसका नाम मृत सागर या फिर डेड सी है, क्योंकि यहाँ पे डेंसिटी बढ़ जाने के कारण सब ऊपर आ जाती हैं, पानी के अंदर नहीं जा पाती, पानी के ऊपर आ जाती हैं, जिस वजह से वो जीवित नहीं बच पाती। इस टॉपिक में आपको याद रखना है कि दुनिया का सबसे खारा या नमकीन सागर कौन सा है, तो मृत सागर यानी डेड सी है। उसमें नमक की मात्रा कितनी है, तो एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक। अगला टॉपिक जो इसमें इम्पोर्टेंट है वो है डांडी यात्रा से रिलेटेड। तो डांडी यात्रा कब शुरू की गई थी, ये 1930 में शुरू की गई थी, आपको ये याद रखना है। बहुत सारे लोगों को ये पहले से पता होगा कि डांडी यात्रा 1930 में हुई थी। कारण क्या था, अंग्रेजों द्वारा लगाया गया नमक टैक्स। तो अंग्रेजों ने नमक पर टैक्स बढ़ा दिया था, जिससे कि गांधी जी बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए। उनने कहा कि जो ये चीज़ हमें कुदरत ने दी हुई है, यहाँ पे लिखा हुआ है जो चीज़ हमें कुदरत ने दी है उसे बनाने पर बंदिश कैसी। तो उन्होंने कहा था कि ये चीज़ हमें कुदरत ने दी हुई है, हम इस पर टैक्स नहीं देंगे और ये चीज़ हम बना सकते हैं। तो नमक कानून तोड़ने के लिए ही गांधी जी ने दांडी यात्रा की थी। ये करीबन तीन सौ छियासी किलोमीटर की यात्रा थी, लेकिन आपको ये याद नहीं रखना है क्योंकि ये दिया हुआ नहीं है, आपको बस ये याद रखना है नाइनटीन थर्टी में हुई थी। कारण क्या था, नमक टैक्स के ऊपर हुई थी।
स्थान कहाँ से कहाँ तक हुई थी? तो ये अहमदाबाद से दांडी तक हुई थी, गुजरात के अहमदाबाद से गुजरात के दांडी तक ये यात्रा हुई थी। और इसमें गांधी जी ने क्या कहा? तो गांधी जी ने जो कहा कि जो चीज़ हमें कुदरत ने दी है उसे बनाने पर बंदिश कैसी। बस इतनी ही चीज़ें यहाँ से याद रखनी है। आप देख सकते हैं ये है साबरमती आश्रम। अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से ये यात्रा शुरू हुई थी और यहाँ पे दांडी में जाकर इन्होंने ये कानून तोड़ा था। दूसरी एक चीज़ कि जो नमक है वो कैसे बनाया जाता है, तो नमक बनाने के लिए समुद्र के किनारे, क्योंकि समुद्र का पानी खारा होता है, उसमें नमक की मात्रा ज़्यादा होती है, तो उसके किनारे ऐसी क्यारी बना दी जाती हैं, इस तरीके से क्यारी बना दी जाती है जिसमें कि पानी भर दिया जाता है। तो पानी भर दिया जाता है तो सूरज की धूप से पानी क्या होता है, वाष्प बन के ऊपर उठने लगता है, तो पानी पूरा सूख जाता है, तो उसमें केवल नमक बचता है। इस तरीके से नमक का निर्माण किया जाता है। अब कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। पहला क्वेश्चन है, छत पर वर्षा के पानी का संरक्षण करके भौमजल को पुनः अवशोषित किया जाता था, इस पारंपरिक विधि का उपयोग निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया था? तो ये किया गया था राजस्थान में। अभी बताया था किसी तरीके से वो पानी को इकट्ठा कर लेते थे और उसका ही प्रयोग करते थे। तो राजस्थान में ही सबसे कम बारिश होती है और सबसे ज़्यादा पानी की कमी भी राजस्थान में है, तो राजस्थान के लोग ही इस तरीके से पानी का प्रयोग किया करते हैं। अगला क्वेश्चन जो कि 22 दिसंबर 2021 को जो शिफ्ट वाइज एग्जाम्स हुए थे उनमें पूछा गया था, अल बिरूनी एक यात्री जिसने हमारे देश का भ्रमण किया था के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। ये कूट वाला क्वेश्चन है। अल बिरूनी ने भारत का भ्रमण हजार साल से पहले किया था। जी हाँ, उसने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो उसे अपने देश से बहुत भिन्न लगी थी, विशेष रूप से पानी को एकत्रित करने के लिए बनाए गए तालाब। ये स्टेटमेंट एकदम सही है। हम उसके लेखों से अपने इतिहास के बारे में बहुत कुछ सीखते हैं, ये भी सही है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, बी और सी, तीनों ही ऑप्शन सही हैं। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है भूमिगत जल के स्तर की क्षीणता का मुख्य कारण क्या है? सही उत्तर का चुनाव कीजिए। क्षीणता यानी भूमि के नीचे जल है उसकी कमी का क्या कारण है, हमें इसमें से सेलेक्ट करना है। वर्षा का कम होना, वृक्षों का आवरण कम होना, सिंचाई हेतु ट्यूबवेल तथा हाथ के पंपों का उपयोग होना, नदियों का रुख बदल रहा है तथा बांध बनाए जा रहे हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सिंचाई हेतु ट्यूबवेल तथा हाथ के पंपों का उपयोग होना, जिसकी वजह से ज़मीन के अंदर का पानी कम होते जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथनों में से अल बरूनी जो एक विद्वान थे और जिन्होंने हमारे देश का भ्रमण हजारों वर्षों से भी पूर्व किया, के बारे में सही कथन को चुनिए। पहला है, वह एक यात्री थे जिन्होंने हमारे देश का भ्रमण किया और प्रेक्षण किया, उसके बारे में लिखा। ये सही स्टेटमेंट है। दूसरा, वह अफगानिस्तान से आए थे, तो वो अफगानिस्तान से नहीं आए थे, वो उज्बेकिस्तान से आए थे। अगला है, उन्होंने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो उन्हें अपने देश से भिन्न लगी, ये भी सही स्टेटमेंट है। उनकी पुस्तक से हम अपने देश के भूतकाल और सांस्कृतिक विरासत के बारे में बहुत कुछ जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, करेक्ट। उन्होंने विशेष रूप से हमारे देश के लोगों के तालाब बनाने में कुशलताओं का उल्लेख किया, ये भी सही है। तो option number A, C, D और ई, यानी कि ए सी डी ई, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। ये पूछा गया था एट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू को शिफ्ट वाइज एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, पारंपरिक तरीके से जल संग्रहण के लिए हमारे देश में उपयोग की जाने वाली संरचना है। तो पारंपरिक तरीके से उपयोग की जाने वाली जो संरचना है वो है बावड़ी। बाकी ये न्यू जनरेशन के सारे ट्यूबवेल, बोरवेल या हैंडपंप। अगला क्वेश्चन है, दांडी यात्रा भारत की आज़ादी से पहले की महात्मा गांधी के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना है, यह घटना घटी थी। ये क्वेश्चन अभी दिसंबर के एग्जाम में पूछा हुआ था, शिफ्ट वाइज एग्जाम में, और इसमें जो ऑप्शन है वो सारे ही गलत दिए हुए थे, 1940, 1932, 1927 और 1913। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था नाइनटीन थर्टी, इसलिए आयोग ने ये क्वेश्चन डिलीट कर दिया था। तो आपको जो करेक्ट आंसर है वो याद रखना है 1930। अगला क्वेश्चन जो कि 2016 में पूछा गया था, रेनू की दादी उसे एक सूखा कुआँ दिखाते हुए बताती है कि 15-20 वर्ष पहले कुएँ में पानी था, लेकिन अब यह पूर्णतः सूख गया है। कुएँ में पानी सूखने का क्या कारण हो सकता है? पहला है, पेड़ों, कुएँ तथा उनके आसपास के स्थान की मिट्टी को अब सीमेंट से ढक दिया गया है। करेक्ट है, ये अभी ही हमने डिस्कस किया था। आसपास के इलाके में बहुत सारे बोरिंग पंप लगाए गए हैं, ये भी सही है। प्रत्येक व्यक्ति के घर में अब नल होने के कारण कोई भी कुएँ का प्रयोग नहीं करता, ये सही नहीं है। नल होने के कारण, नल है तो कुएँ का प्रयोग नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्टेटमेंट ए और बी, ऑप्शन नंबर फोर्थ। अगला जो क्वेश्चन है वो है सीढ़ीदार कुएँ अथवा बाव, बावली, जिसको बावड़ी भी कहा जाता है, से संबंधित निम्नलिखित कुछ कथन दिए हुए हैं।
उपयुक्त में से कौन सा कथन, हमें इसमें से सही कथन सेलेक्ट करना है। पहला है वे जल भंडारण तथा संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है। जी हाँ, वो पारंपरिक व्यवस्था है, यानी कि पुराने टाइम से वो चीज़ चली आ रही है, या पुराने टाइम पे वो चीज़ यूज़ होती थी। अगला है सामुदायिक स्रोत के रूप में उनका प्रयोग होता है। जी हाँ, उनका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में होता है, सही है। उनमें केवल संदूषित जल यानी कि कॉन्टेमिनेटेड गंदा पानी होता है, खराब जल होता है, वो रहता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल भी करेक्ट नहीं है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए बी एंड सी, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है। ये क्वेश्चन 2019 में पूछा हुआ है। क्वेश्चन है, हम सभी पुराने कुओं को देखते हैं जो अब सूख गए हैं। हमारे बड़े यह कहते हैं कि अब से लगभग 25-30 साल पहले इन कुओं में काफ़ी पानी था, परंतु अब ये पूरी तरह सूख गए हैं। निम्नलिखित में से कुओं के सूखने के संभावित सही कारणों को चुनिए। पहला है, जिन झीलों तालाबों में वर्षा का पानी इकट्ठा होता था अब वो वहाँ नहीं है, करेक्ट है। पेड़ों कुओं के आसपास के क्षेत्र की ज़मीन अब कोलतार सीमेंट से ढक गई है, ये भी सही है। कुओं का कोई उपयोग नहीं करता क्योंकि घर में टोटियाँ लगी है, सेम वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा घुमा के ये पूछ दिया गया है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल भी सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, भूमिगत पानी को खींचने के लिए कई विद्युत मोटर चलित पंप लगाए गए हैं, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट, यानी कि ए बी और डी, ए बी और डी, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, आज हमने NCERT EVS fifth class का सिक्स्थ और सेवेंथ लेसन कवर कर लिया, साथ ही उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो कि CTET ने पूछे हुए थे वो भी कवर कर लिए हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like the video, share it and subscribe to the channel.